और गाइज कैसे आप लोग, iOS 18 developer beta 1 Apple ने अपडेट रिलीज़ किया है और इस अपडेट के अंदर काफ़ी नए नए फीचर्स आपको देखने मिलता है। कुछ बेसिक फीचर था मैं आपको बताया, लेकिन इस video के अंदर टॉप 50 प्लस फीचर मैं आपको बताऊंगा जो इस फीचर को आप किस तरह से यूज़ करें अपने iPhone के अंदर। तो आइए इस video के अंदर एक एक करके चेकआउट करते हैं। सबसे पहला जो फीचर है ये हमारे होम स्क्रीन के अंदर, आप होम स्क्रीन को आप इस तरीके से जो है मल्टीपल customize कर सकते हैं और ऐप्स को एक जगह से दूसरे जगह पे आप ड्रॉप कर सकते हैं। जो ऐसा नहीं जो एक ही जगह पे आपको रखना पड़ेगा, आपका दिल जैसे चाहे आप उस हिसाब से जो अपना ऐप्स को रख सकते हैं। और जैसे आप एडिट के ऊपर क्लिक करते हैं तो customize का ऑप्शन है। customize के ऊपर जब क्लिक करते हैं तो इधर आपको चार नए ऑप्शन देखने मिलता है और ऊपर आप लार्ज स्मॉल कर सकते हैं, छोटा या बड़ा कर सकते हैं। लेकिन टिंटेड के अंदर काफ़ी मल्टीपल कलर्स आपको मिलता है। अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप इस तरीके से अपना कलर को चेंज कर सकते हैं, कौन सा कलर्स आपको पसंद है। और नीचे का लेयर में आप कलर को लाइट डार्क कर सकते हैं। और इसी के ऊपर एक कोने पे आपको एक आइकन देखने मिलता है, आप डिस्प्ले का इंटेंसिटी कम कर सकते हैं, तो लाइट डार्क का ऑप्शन आपको मिलता है। अब इस जगह से आप इसको चेक कर सकते हैं। और राइट Side कॉर्नर पे अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसको लेके जाके एक पॉइंट के ऊपर इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे तो उस पॉइंट के हिसाब से आपका आइकन का कलर भी चेंज होगा। अगर इस पॉइंट के ऊपर दोबारा क्लिक करके आप वाइट के ऊपर लेके आते हैं तो आपका कलर जो है वाइट के ऊपर जाएगा। तो ये आपको जो है दूसरे दूसरे मल्टीपल कलर्स आपको सेट करने का ऑप्शन देता है। तो आपके नेट के हिसाब से कहीं पे भी लेके जाके अपना ऐप्स का जो कलर आइकन को चेंज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही नेक्स्ट लेवल फीचर है। इसके बाद अपना लॉक स्क्रीन को customize कर सकते हैं। customize के ऊपर जाएंगे तो आपको दो ऑप्शन मिलता है, लाइट कैमरा। आप फ़ोन के जेब के अंदर जब रखते थे तो कभी कैमरा ओपन होता था, कभी लाइट चालू हो जाता है। तो इस जगह से आप इसको गायब भी कर सकते हैं और इसके ऊपर क्लिक करके मल्टीपल ऑप्शन है, आपके नेट के हिसाब से कौन सा आपको चाहिए आप उसको ऐड कर सकते हैं। आपको कैमरा नहीं चाहिए, बैटरी चाहिए, दूसरा आइकन चाहिए तो पॉसिबल है, आप ऐड कर सकते हैं। और लाइट डार्क का ऑप्शन आपको तो पहले ही मिलता था, अभी भी आपको मिल रहा है। लेकिन आप टाइमर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये भी आपको पहले देखने मिलता था, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा कलर का चेंजेस आपको देखने मिलता है। जैसे मल्टीपल कलर्स, इसे आप चेंज कर सकते हैं, इसका इंटेंसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद जब इस मल्टीपल कलर्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इधर आपको तीन ऑप्शन देखने मिलता है। तो आपने नेट के हिसाब से उस कलर को भी चेंज कर सकते हैं और इसका इंटेंसिटी कलर्स का कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप मल्टीपल कलर्स चाहे तो सेट भी कर सकते हैं। और इसके बाद इस कलर का इंटेंसिटी कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और इस आइकन को अगर कलर काफ़ी आपको लुक वाला चाहिए तो आप एडजस्ट कर सकते हैं, एडजस्ट करके अपने नेट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। और होम स्क्रीन के अंदर जैसे आप टैप करते हैं, टैप करने के बाद इधर काफ़ी सारे आइकन्स हैं, तो अगर आपको इस आइकन को छोटा या बड़ा करना है तो आप टैप करके कर सकते हैं। और इसी के ऊपर क्लिक करके इसको आप छोटा या बड़ा कर सकते हैं, आपको कितना चाहिए छोटा या बड़ा। और मल्टीपल ऑप्शन है, मल्टीपल ऑप्शन के हिसाब से आप इस जगह पे छोटा बड़ा लार्ज मीडियम, तो ये पॉसिबल है। इसी जगह से आप इसको कर सकते हैं। दोबारा अगर आपको रीडिज़ाइन करना है तो इस तरह से लेके आइए, फिर ये दोबारा सेट हो जाएगा। तो काफ़ी कमाल का customize किया है होम स्क्रीन के अंदर। नेक्स्ट हमारा control center, control center swipe up करेंगे तो Control center जो है काफ़ी डिफरेंट बनाया Apple ने, और इसका आइकन को भी आप चेंज कर सकते हैं। इस एक के बाद एक स्वाइप अप कर सकते हैं जो आपको कौन सा चाहिए, तो ऊपर नीचे इस तरीके से स्वाइप अप हो जाएगा। Control center को एडिट करना है, प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करके इसके इंटेंसिटी को छोटा या बड़ा आइकन के अंदर सेव दे सकते हैं। और अगर और Control center के अंदर आपको ऐड करना है तो ऐड के ऊपर क्लिक करके इसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन है, आप इधर से ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर काफ़ी सारे मल्टीपल ऑप्शन है, Flash light, बैटरी वगैरह, और शॉर्टकट्स को भी रन कर सकते हैं। जैसे ओपन ऐप्स है, इसके ऊपर क्लिक करके शॉर्टकट्स को भी ऐड कर सकते हैं अपने Control center के अंदर। अगर होम है तो होम के अंदर भी ऐड कर सकते हैं, होम पॉड वगैरह। तो ये सारे चीज़ आपको मल्टीपल ऑप्शन है, मल्टीपल ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं अपने Control center के अंदर। और Control center के अंदर अगर कुछ सर्च करना है तो सर्च का भी ऑप्शन है। अगर आपको वो नाम नहीं मिल रहा है तो किसी जगह पे स्कैन भी कर सकते हैं। जैसे किसी का आपने video देखा वो नहीं मिल रहा है तो आपने जो स्कैन कर लिया आपको मिल गया। तो काफ़ी सारे ऑप्शन है, आप चेक कीजिए आपको कौन सा पसंद है और आप ऐड कर सकते हैं। और Flash light के अंदर बहुत ही एक यूज़फुल फीचर Apple ने ऐड किया है। जैसे Flash light को ऑन करेंगे तो Flash light जो है आपका ऑन हो गया, लेकिन इसके आइकन के ऊपर अगर देखेंगे तो इसके लाइट को आप इंटेंसिटी कम या ज़्यादा लाइट को फ्लैश को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। और ऊपर का जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक करके इसका लाइट का जो है आइकन शेप आप चेंज कर सकते हैं। आपको लाइट को फैलाना है, एक जगह पे रखना है, तो आप जो है इस तरीके से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने इसको जो है डायरेक्ट स्ट्रेट रखा, आप चाहते नहीं दूर का एरिया देखना है तो इस तरीके से जो है आप वो लाइट का क्लैरिटी भी देखने मिलेगा। ऐसा नहीं सिर्फ आइकन ही चेंज हो रहा है, और लाइट को इधर से बढ़ा भी सकते हैं। तो नेक्स्ट लेवल का Flash light के अंदर फीचर ऐड किया है। इसके बाद हमारा जो है Side वॉल्यूम बटन, अगर Side वॉल्यूम बटन अगर आप इस तरीके से होल्ड करते हैं तो इसका लाइन अप देख सकते हैं काफ़ी बारीक हो गया और एकदम क्यूट सा और एकदम स्मूथ आपको देखने मिलता है, काफ़ी छोटा सा। ये पहले जो है काफ़ी बड़ा देखने मिल रहा था, लेकिन अभी जो है काफ़ी छोटा देखने मिलता है। तो ये आइकन काफ़ी यूजफुल चेंजेस Apple ने किया है। और इसके बाद जो है Action button के अंदर मल्टीपल चेंजेस किया है। इसके लिए जाना है settings, action button. Action button के अंदर आपको एक ऑप्शन देखने मिलता है Control center. Control center के अंदर आएंगे तो ये मल्टीपल ऑप्शन है। मल्टीपल ऑप्शन के अंदर calculator है, अलार्म वगैरह जो भी है आपको मिल रहे हैं, अच्छी बात है। आपको नहीं मिल रहा है आप सर्च कर सकते हैं। सर्च के अंदर आप डार्क मोड है, इसका ऑटो ब्राइटनेस, लाइट डार्क आप ऐड कर सकते हैं। अब जैसे ये डार्क मोड इधर ऐड करेंगे और Action button प्रेस करेंगे तो लाइट डार्क ऑन हो जाएगा।
आप चाहे तो अलार्म सेट कर सकते हैं, फ्लाइट मोड, आप इस म्यूट बटन को भी सेट कर सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शन है, आपको और सारे नहीं मिल रहे तो आप सर्च बटन के अंदर सर्च कर सकते हैं जो आपको कौन सा चाहिए तो आपको मिल जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है calculator ऐप्स। अब calculator ऐप्स के अंदर Apple ने रीडिज़ाइन किया और पुराना जो डिज़ाइन Apple ने उसे हटा दिया। तो पुराना डिज़ाइन के साथ कंपेयर करेंगे तो आप देख सकते हैं, जैसे हमने इसके अंदर calculator के अंदर कुछ टाइप किया, प्लस किया और इसके बाद दोबारा प्लस किया, आपको पीछे जो आपने ऐड किया वो पूरा हट गया और टोटल दिखा रहा है। लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं, जैसे मैंने 200, 100, 5, तो इस तरीके से जैसे मैंने टोटल किया, टोटल करने के बाद कितना कैलकुलेट बनता है तो ये आपको ये नीचे ही बताएगा और ऊपर जो है वो आपको दिखाएगा जो आपने कितने को टोटल किया। लेकिन इस calculator के अंदर ऐसा नहीं, इसके अंदर पीछे बैकग्राउंड ही मिटते जाएगा। तो calculator के अंदर काफ़ी अच्छा अपग्रेड किया है। और calculator का हिस्ट्री अगर चेक करना है तो हिस्ट्री भी चेक कर सकते हैं। अगर नोट्स के अंदर क्या है तो वो भी आपको देखने मिलता है। आप डिलीट करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है, होल्ड कीजिए, डिलीट का ऑप्शन है। एडिट के ऊपर क्लिक करके भी डिलीट का ऑप्शन है, तो आप इधर से डिलीट भी कर सकते हैं। और जैसे आप calculator के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको इधर तीन ऑप्शन दिया है। तो इधर आप जो है calculator के अंदर बहुत सारे काम कर सकते हैं, लेकिन जो मैथ्स नोट्स है उसका प्रॉब्लम काफ़ी ईजी सॉल्व कर सकते हैं। तो मैथ्स के लिए जो स्टूडेंट वगैरह है उनके लिए तो भाई iPhone है, आईपैड है, अलग से कोई थर्ड पार्टी नहीं चाहिए, इसी के अंदर उनका काम हो जाएगा। और calculator के अंदर बहुत ही बड़ा एक नेक्स्ट लेवल का फीचर दिया है कन्वर्ट का। जैसे calculator के ऊपर क्लिक करेंगे, इस टॉगल को ऑन करेंगे कन्वर्ट का, और इसके ऊपर आपको जो है इंडियन रुपीस और दूसरा कंट्री का रुपीस आप एक्सचेंज वैल्यू कितना दे रहे हैं वो आप चेक कर सकते हैं। जैसे जो ऊपर है एनआरआई, जो इंडिया का मैं टेन थाउजेंड ऐड करता हूँ तो यूएस डॉलर कितना होता है, एक सौ उन्नीस डॉलर पॉइंट सेवेंटी टू। तो ऐसा नहीं सिर्फ इंडिया और यूएस डॉलर का ही है, बहुत सारे कंट्री का है। आप इधर चेकआउट कर सकते हैं जो आपको कौन सा चाहिए। इधर आपका angle, error, country, date, fuel है, लार्ज है, पावर है, तो ये जो पूरी डिटेल्स है, आपका स्पीड है, टेम्परेचर क्या है वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, कितना डिग्री सेल्सियस, कितना एफ के, पूरा डिटेल्स इसी जगह पे शो होगा। आप एक एक करके चेकआउट कर सकते हैं, वॉल्यूम, टाइम, वेट। तो भाई नेक्स्ट लेवल का फीचर है calculator के अंदर। तो ये जब आप चेक करेंगे ना भाई, गूगल क्रोम के अंदर जाके उसको चेकआउट करने की भी ज़रूरत नहीं, आप calculator के अंदर भी जो अपना एक्सचेंज वैल्यू आप चेकआउट कर पाएंगे रुपीस का या टेम्परेचर, स्पीड, पावर जो भी है, इसी जगह पे आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये फीचर मुझे नेक्स्ट लेवल का लगा। और Safari के अंदर भी Apple ने चेंज किया है। Safari के अंदर जाएंगे, पहले इस आइकन के अंदर डबल ए देखने मिल रहा था, तो अभी इस आइकन है, इस आइकन के अंदर ट्रांसलेट, अगर इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे और ऑप्शन है, आप एनेबल करके ट्रांसलेट को आप ऐड कर सकते हैं। दोबारा अगर क्लिक करते हैं तो मैनेज एक्सटेंस का ऑप्शन है, और सर्च बार इधर आपको मिलता है, सर्च बार के ऊपर क्लिक करेंगे तो सर्च बार का ऑप्शन आ जाएगा। तो और थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसका डिटेल्स आपके सामने है, कौन आपको ट्रैक कर रहे हैं, इसका नोट, बुक मार्क्स और ग्रुप और आपका कैमरा, माइक, लोकेशन, ये सारे अगर आपको चेंज करना है। पहले Safari के अंदर कुछ जाना पड़ता था, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा जो है रीडिज़ाइन किया। इसके बाद जो है Password के अंदर, Password के लिए Apple ने एक अलग से ऐप्स बनाया। इस ऐप्स के ऊपर जब जाएंगे तो काफ़ी सारा ऑप्शन आपको मिलता है, जैसे ऑल आपका जो कीस है वो आपको देखने मिलता है, आपका कोड अगर जनरेट किया वो आपको मिलता है, सिक्योरिटी है, आपका पास की है अगर आपने कुछ पास की एक्सेस किया है, आपका वाईफाई भी मिलता है। वाईफाई के अंदर अगर आप क्लिक करते हैं तो सो नेटवर्क क्यूआर कोड अभी जो है वाईफाई शेयरिंग कर सकते हैं। पहले हमारे को जो है शॉर्टकट्स बनाना पड़ता था, तो अभी शॉर्टकट्स की ज़रूरत नहीं, इसी जगह से आप इसको स्कैन कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं अपने दोस्त फैमिली मेम्बर के साथ। तो काफ़ी यूज़फुल है। आप इसको जो है एक ही जगह पे मैनेज कर सकते हैं। अगर आपका Password एंड पास की को अगर आप शेयर करना है तो गेट जनरेट के ऊपर क्लिक करके शेयरिंग का ऑप्शन है, आप कंटिन्यू करके शेयरिंग का ऑप्शन आपको मिलता है, इस जगह से आप शेयरिंग भी कर सकते हैं। इसके बाद जो है नेक्स्ट हमारा Phone Call के अंदर बहुत ज़्यादा शिकायत था भाई, नाम नहीं शो हो रहा था, कोई भी नंबर डायल करना है तो उससे रिलेटिव नंबर नहीं आता, तो बहुत ज़्यादा iPhone यूजर्स को ये शिकायत था। तो फाइनली ये दूर हो गया। जैसे ये नंबर डायल करेंगे तो इससे रिलेटिव नाम आ जाएगा। आप थोड़ा आगे पीछे नंबर किसी का है तो उस नाम के ऊपर सिलेक्ट करके कॉल लगा सकते हैं। तो ये बहुत ही बड़ी अपग्रेडेड है और बहुत ही बड़ा यूज़फुल फीचर है जो Apple ने काफ़ी सालों के बाद लाया। जो Apple ने iOS 18 के अंदर यूजर्स की बात को सुना है तो काफ़ी सारे यूज़फुल फीचर जो है Apple ने लाया। आप लोगों को किस तरह का देखने मिल रहा है कमेंट्स में ज़रूर बताना, और अभी तक video अगर आपके लिए यूज़फुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। अब वॉइस मेल का भी ऑप्शन है, तो वॉइस मेल मैंने एक किया था, तो ये काम कर रहे हैं अभी सही तरीके से, इसके ऊपर डेडिकेट video बनाऊंगा। तो जैसे इसको मैं प्ले करता हूँ, अब थोड़ा गौर से सुनना इसको, माइक काफ़ी दूर है।
वाले प्लान से रिचार्ज करें। अट्ठाईस दिनों के लिए रोजाना आनंद लें। नो फीस कॉल्स और डेढ़ जीबी हाई स्पीड डेटा का रिचार्ज करें।
तो ये कॉल मैंने पिकअप किया और जो भी डिटेल्स था वो बोला और ये लाइव रिकॉर्ड हो गया। तो ये वॉइस मेल जो है ये काम है और काम अभी कर रहे हैं। बेटा वर्जन के अंदर थोड़ा बहुत लैग, थोड़ा बहुत इशू है। एक और दो बीटा आने के बाद इसके ऊपर डेडिकेट video बना के आपको बताऊंगा जो किस तरह से काम करता है। और इसके बाद हमारा सबसे बढ़िया फीचर देखने मिलता है, किसी भी ऐप्स को अगर लॉक लगाना है तो पहले क्या करना पड़ता था, आपको शॉर्टकट्स क्रिएट करना पड़ता था। तो अभी जो है शॉर्टकट्स क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं, आपको मिल जाएगा अपना Require Password के अंदर जो Face ID, टच आईडी, इसके लिए आपको होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद Require Face ID का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इधर देखने मिलता है Require Face ID. तो Require Face ID अगर लगाएंगे तो ऐप्स जो है लॉक हो जाएगा। जब आपका Face ID से अनलॉक होगा ऐप्स, और आप चाहे तो हाइड भी कर सकते हैं। और जैसे हाइड के ऊपर क्लिक करेंगे इस जगह से हाइड हो जाएगा और हाइड ऐप्स का ऑप्शन आएगा, तो ये हाइड हो गया। अभी आपको मिलेगा कहाँ, इसके लिए आपको जाना है ऐप लाइब्रेरी के अंदर, सबसे टॉप डाउन के अंदर हिडन का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे Face ID से अनलॉक होगा और ये ऐप्स आपको मिलेगा। इधर अगर आपको दोबारा लाना है तो इसके ऊपर क्लिक करें, क्लिक करके जो है don't require Face ID इसके ऊपर आपको करना है। जैसे ही करेंगे तो ये हमारे को मिल जाता है। तो आपको ड्रॉप करना है, ड्रॉप करेंगे तो आपको दोबारा इजीली मिल जाएगा। और iOS 18 के अंदर मैसेज के अंदर कुछ नया फीचर ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। मैसेज के अंदर यूज़फुल फीचर है, इसके लिए जैसे स्वाइप अप करेंगे आपको एक ऑप्शन देखने मिलता है सेंड लेटर। सेंड लेटर के अंदर आप किसी को एक मैसेज भेज सकते हैं, जैसे उसका हैप्पी बर्थडे है, उसका मैरिज डेट है, तो उस दिन आप उसको विश करना चाहते हैं तो डेट और टाइम सेलेक्ट करेंगे। डेट टाइम सेलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर आपको डेट टाइम का ऑप्शन मिल जाएगा, आप सिलेक्ट कर लेंगे और उस साल को भी सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप आज ही भेजेंगे उस मैसेज को, लेकिन उसके फ़ोन के अंदर उसी दिन पहुंचेगा जिस दिन उसका मैरिज हुआ, जिस दिन उसका हैप्पी बर्थडे है, उस डेट उसी टाइम के अंदर हो जाएगा। तो आप इधर से जो है अपना डेट टाइम सब कुछ सिलेक्ट करके सेंड कर दीजिए, ऑटोमेटिकली जो है उनके फ़ोन के अंदर उस टाइम के हिसाब से जाएगा। और जैसे शादी हुआ उनको याद नहीं रहते उनका वाइफ को विश करने के लिए, तो भाई ये बहुत ही काम का है। आप सेंड कर देंगे तो उसी दिन वो पहुंच जाएगा। तो आप तो कह सकते भाई मैंने तो विश किया आपने नहीं किया, तो भाई नेक्स्ट लेवल का फीचर मुझे लगा ये। और मैसेज के अंदर अगर होल्ड करते हैं तो टेक्स्ट इफेक्ट का ऑप्शन है, आपके नेट के हिसाब से आप इफेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपको कौन सा चाहिए। तो ये इधर बहुत सारे ऑप्शन है और इसका आइकन को भी आप चेंज कर सकते हैं। और जैसे मैंने इस नाम के ऊपर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इधर आपको देखने मिलता है काफ़ी सारे लाइक डिसलाइक और काफ़ी सारे नए नए इमोजीज। तो आप इस इमोजीज को जो है आई मैसेज के अंदर सेंड कर सकते हैं। और आरसीएस का फीचर भी एनेबल कर दिया है एंड्रॉयड के अंदर, तो ये फीचर अभी तक आया नहीं, जो आरसीएस का ऑप्शन ये आ जाएगा सितंबर के बाद, उसके बाद हम लोग यूज़ कर पाएंगे। आरसीएस का जो फीचर है वो किस तरह से काम करता है, जैसे कुछ फोटो पिक्चर ऑडियो हम लोग भेज रहे हैं तो उस टाइम क्या होता है, इसका क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप होता था, तो आरसीएस की मदद से क्वालिटी ड्रॉप नहीं होगा। iPhone के साथ जिस तरह का क्वालिटी आपको देखने मिलता है, अब एंड्रॉयड के अंदर भी जब भेजेंगे वो क्वालिटी देखने मिलेगा, क्योंकि Apple एंड्रॉयड दोनों मिलके जो है आरसीएस फीचर को लाया है। तो ये काफ़ी बढ़िया यूजफुल आपको देखने मिलता है। विंडोज़ के अंदर अगर वो शेयरिंग का ऑप्शन है तो वो भी पॉसिबल है, कर सकते हैं। और इसके बाद Apple ने एक फीचर लाया है Eye tracking.
Eye tracking का जो फीचर है ये काफ़ी नेक्स्ट लेवल है, लेकिन मैंने जब चेक किया काफ़ी काम सही तरीके से नहीं कर रहे हैं। एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाना है, Eye tracking, Eye tracking को जब ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद फाइव सेकेंड टाइम लेगा और इसके बाद जो है ये काम करना शुरू होगा। तो Eye tracking अब मैं जैसे देख रहा हूँ इधर उधर, मैं तो मैं पॉइंट कर रहा हूँ, पॉइंट करने के बाद ये सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। मैं इससे बाहर आऊँगा तो ये सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। बीटा वर्जन है, फर्स्ट बीटा है, शायद सेकेंड थर्ड बीटा के अंदर ये काम करे, तो ये जो है सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। शायद इसके लिए हमारे को थोड़ा वेट करना पड़ेगा, जब ये सही तरीके से काम करेगा इसके लिए मैं डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। तो ये जो है सही तरीके से प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। और Vehicle Motion का एक ऑप्शन लाया था, तो इसे भी यूज़ करना काफ़ी यूज़फुल है जो कार के अंदर। और ये काम करते हैं कार ड्राइविंग के साथ। जैसे इस पॉइंट को मैं ऑन कर दूंगा तो मेरे स्क्रीन के अंदर काफ़ी सारे डॉट आपको देखने मिल जाएगा, वाइट ब्लैक डॉट। तो ये वाइट ब्लैक जो डॉट है, जब कार ड्राइव होगा तो आगे की तरफ जाएगा तो ये मोशन होगा आगे की तरफ, और पीछे रिवर्स में आएगा तो रिवर्स में होगा, और लेफ्ट होगा तो लेफ्ट साइड ये मोशन होगा, राइट साइड है तो राइट साइड होगा। तो ये जो Vehicle Motion का फीचर है ये काफ़ी यूज़फुल है। तो ये भी जो है काम कर रहे हैं सही तरीके से, लेकिन जब मैं कार चलाऊंगा या कार में मैं बैठूंगा उसके लिए एक शॉर्ट वीडियो बना के आपको बताऊंगा जो जो ये किस तरीके से यूज़ होता है और किस तरह का आपको देखने मिलता है। और फोटो ऐप्स की बात करें तो भाई फोटो ऐप्स को जो है Apple ने चेंज ही कर दिया, मतलब फोटो ऐप्स के अंदर पूरे फोटो वीडियो इसी के अंदर आपको देखने मिलता है, अलग अलग नहीं। लेकिन आप इसको मेमोरेबल हर एक चीज़ को आप चेकआउट कर सकते हैं। जैसे प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके फ़ोन के अंदर कितना फ़ोटो कितना वीडियो है ये डिटेल्स ऊपर ही शो होगा। नीचे एल्बम, हिडन एल्बम, इसके बाद अपना व्यू फुल एच डी आर, तो ये ऑप्शन आपको मिलता है। इसके नीचे आपको जो है शेयरिंग लाइब्रेरी का ऑप्शन है और कोलैबोरेशन मोड का ऑप्शन है। इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये सारे जो फीचर है इसके नीचे आपको देखने मिलता है, अपना हिडन हो, इम्पोर्टेंस, तो ये फीचर इस जगह से आपको चेकआउट करना पड़ेगा। और ऐड करना है ऊपर तो एक एक प्लस आइकन के ऊपर ऐड कीजिए तो ऊपर ऐड हो जाएगा, जैसे मैप्स, वीडियो, स्क्रीनशॉट, तो आप चेकआउट कर सकते हैं किसके अंदर कितना है। तो ये ऑप्शन जैसे पहले Control center के अंदर हमारे को देखने मिलता था, तो Apple ने इधर ऐड कर दिया है। और नीचे की तरफ आएंगे तो आपका जो है video, selfie, live photo, portrait, hidden, recently delete, duplicate, तो ये ऑप्शन नीचे मिलता है। और नीचे आपको customize का ऑप्शन है, रीसेट करना है तो ऑप्शन है, प्लेस है आपका, ऐड कर सकते हैं। customize के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन है। और इस आइकन के ऊपर जब क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपका फिल्टर्स का ऑप्शन है, अपना शॉर्ट ऐड रिसेंटली का ऑप्शन है, डेट है और व्यू ओपन से है, तो ये डिटेल्स इस जगह पे से होगा, मंथली है, तो आप ये सारे डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं। तो फोटो के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है चेंजेस किया, तो काफ़ी बढ़िया लगा अगर आप यूज़ करेंगे। अगर आप थोड़ा सा देखेंगे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन आपको यूज़ करना पड़ेगा तभी तो अच्छा लगेगा ये। और Apple ने कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन लाया है। कॉल रिकॉर्डिंग आपको जो है अभी देखने नहीं मिलेगा, या नेक्स्ट बेटा या दो तीन बेटा के बाद देखने मिले। मुझे लगता है ये जो कॉल रिकॉर्डिंग फीचर है ये लिमिटेड डिवाइस के अंदर होगा। हो सकता है iPhone 12 से स्टार्ट हो या iPhone 15 सीरीज के अंदर या 16 सीरीज के अंदर देखने मिले, क्योंकि कॉल रिकॉर्डिंग के साथ आपको जो है लाइव ट्रांसलेट का ऑप्शन है। जैसे आप कॉल रिकॉर्डिंग कर लिया, उसको आप ट्रांसलेट करके जिसको बोलना नहीं आता है वो पढ़ सकते हैं। तो ये लाइव जो ट्रांसलेट है तो इसके लिए तो एआई काम करता है। तो एआई तो ओनली iPhone 15 प्रो प्रो मैक्स के अंदर, तो इसके लिए हमारे को वेट करना पड़ेगा सितंबर लास्ट तक, जो क्या लाता है Apple, क्या करता है, क्योंकि Apple इंटेलिजेंस जो है एआई फीचर, पूरी जो एआई फीचर है ये आपको देखने मिलेगा सितंबर के बाद, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर शायद देखने मिले। Apple ने तो इस साल के लास्ट में ही कहा है, तो इसके लिए हमारे को वेट करना पड़ेगा। और टैप टू पे है, टैप टू पे जो है अपने फ़ोन के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इंडिया के अंदर ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि वॉलेट नहीं यूज़ कर सकते, तो टैप टू पे कैसे यूज़ करेंगे। तो आरबीआई के साथ जो पंगा है वो ठीक हो जाए। और आपको गेम कंट्रोलर का ऑप्शन है, गेम कंट्रोलर जो है एयरपॉड्स के साथ काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ किया और इसको बेहतरीन तरीके से आप कोलैबोरेट कर सकते हैं गेमिंग के अंदर, जो अलग से आपको गेम पैड मिलता है इसको लेके आप खेल सकते हैं। और गेम मोड का ऑप्शन भी आपको देखने मिलता है Control center के अंदर, जैसे फोकस के अंदर जाएंगे तो गेमिंग का ऑप्शन है, तो इसको जब ऑन कर देंगे, ऑन करने के बाद गेमिंग को आप बेहतरीन तरीके से खेल सकते हैं। तो इसके लिए हमारे को वेट करना पड़ेगा, जब ये फीचर एनेबल हो जाएगा तब तो इसके अंदर डेडिकेट video बनाऊंगा जो किस तरह से इसको यूज़ करना है। और अगर आप सेटिंग्स के अंदर जाते हैं तो सेटिंग्स का जो लुक्स है ये बिल्कुल चेंज कर दिया। जैसे आप सेटिंग्स के अंदर आया, आने के बाद अगर आप बैटरी के ऊपर क्लिक किया तो आपको बताएगा जो बैटरी का डिटेल्स इस जगह पे, लेकिन बैटरी के अंदर चार्जिंग का ऑप्शन के अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंज किया है, 80, 85, 90, 95, 100। तो आपके हिसाब से जो है चार्जिंग सेट करने का एक ऑप्शन दिया है, तो आप 80, 85, 95 तक रख सकते हैं, जो इजीली आपको मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया Apple ने। जैसे Apple ने इसके अंदर चेंज किया, किसी के अंदर जाते हैं तो इसके अंदर डिटेल्स क्या क्या है ये पूरी डिटेल्स इस जगह पे शो होता है। तो ये काफ़ी चेंजेस वाला फीचर और काफ़ी यूज़फुल फीचर है। और अगर आप नोट्स यूज़ करते हैं तो नोट्स के अंदर अगर आप टाइपिंग करते हैं और calculator की तरह इसको टोटल बना सकते हैं। जैसे मैंने टोटल किया, इसका कितना बनता है, इसके नीचे अगर देखेंगे तो सेम आपको देखने मिलता है। तो ये जो है आप calculator के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। और नोट्स के अंदर जो है काफ़ी सारे और रीडिज़ाइन किया। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आप ऑडियो रिकॉर्ड का भी ऑप्शन है और ऑडियो रिकॉर्डिंग अटैच किसी को भेज सकते हैं। और इसके अंदर पहले तो ये सारे ऑप्शन था, लेकिन ये जो calculator वाला जो फीचर ऐड किया है तो ये काफ़ी यूज़फुल होगा क्योंकि हम लोग इधर से इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। इसके बाद कैलेंडर के अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आपको देखने मिलता है।
अगर आप कैलेंडर के अंदर आएंगे कुछ इवेंट है तो जैसे इसको बड़ा करेंगे, बड़ा करने के बाद 16 को क्या है, ईद है, इवेंट है, इसलिए जो है ये एरो मार्क दिखा रहा है। 17 जुलाई को क्या है तो इसका इवेंट इधर चेक कर सकते हैं। दूसरा 7 को रथ यात्रा है, तो ये जो इवेंट है आप चेक चेकआउट कर सकते हैं। जैसे प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे रिमाइंडर सेट होगा, टाइटल दे देना है। टाइटल देने के बाद रिमाइंडर सेट हो जाएगा तो उस टाइम जो है आपको ये नोटिफिकेशन आएगा। तो इस कैलेंडर के अंदर भी काफ़ी हद तक चेंज किया है। जो हमारा कोई भी इवेंट है तो हम उसको ईजिली जो है ढूंढ सकते हैं या हमारे को याद दिला सके। और इसके साथ अगर आपके पास एयरपॉड्स है तो एयरपॉड्स के अंदर वॉइस आइसोलेशन का ऑप्शन आया है। जैसे एक कॉल आप लगाएंगे तो जैसे एयरपॉड्स के साथ मैंने कनेक्ट कर दिया, कनेक्ट करने के बाद इस कॉल को मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। डिस्कनेक्ट करने के बाद जैसे मैं इस आइकन के ऊपर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद इसका एनिमेशन तो अलग आपको देखने मिलता है, ऑटोमेटिक स्टैंडर्ड वॉइस आइसोलेशन और इसके नीचे वाइड स्पेक्ट्रम। तो ये फीचर भी आप एयरपॉड्स के अंदर आ गया। तो आपको सेट कौन सा करना है और आपका नीड कौन सा है वो आपको सिलेक्ट करना है। एयरपॉड्स के अंदर अगर वॉइस आइसोलेशन अगर सेट कर देंगे तो बिल्कुल फ़ोन के तरीके से आप सुन सकते हैं, लेकिन ऐसे एयरपॉड्स के अंदर काफ़ी अच्छा हद तक सुनाई देता है, तो इसका नीड नहीं है। फिर भी Apple ने ये फीचर भी दिया है। और इसके साथ Apple ने जो एयरपॉड्स के अंदर फीचर दिया है हेड ट्रैकिंग का, आप अपना हाँ सिर को घुमा के या हिला के अपना कॉल को ले सकते हैं, कॉल को डी एंड भी कर सकते हैं। तो इसके लिए जो है इसको बीटा वर्जन के अंदर इनरोल करना पड़ेगा, तब वो फीचर काम करेगा। तो iOS 18 के अंदर काफ़ी नेक्स्ट लेवल का फीचर है। आप लोग आपके फ़ोन के अंदर जाके ज़रूर इसको चेकआउट करें और कमेंट्स में बताइए कौन-कौन सा फीचर आपको बहुत अच्छा लगा है। तो यही ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर आपके लिए यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.